कहते हैं एक स्वस्थ शरीर में ही एक स्वस्थ मन का निवास होता है आज कल की भाग दोड़ बड़ी जिंदगी में हिर्दे से जुड़े रोग बढ़ते चले जा रहे हैं भारत में तो ये बहुत जादा बढ़ता चला जा रहा है हिर्दे रोग इस पर 21 जून को अंतराष्टिये योगा दिवस पर यही थीम रखा गया है कि योगा फोर हाट कैसे योगा से हम अपने आपको सोस रख सकते हैं अपने दिल को मजबूत और ताकतवर बना सकते हैं आज हमारे स्टूडियो में फिटनेस ट्रेनर और योग का महत्त समझाने के लिए हमारे साथ मोजूद हैं फिटनेस ट्रेनर निशा जैन जी निशा जी अमरुजाला के स्टूडियो में आपका स्वागत है तो सबसे पहले मैं यही जाना चाहूंगी कि योग किस तरह से हमारे हिर्दे से संबंदित है बहुत बड़ा रिष्टा है हो गया है अब हिर्दे रोग और योगा का तो पहली बात है कि जो लोग अभी स्वस्त है पहले वो ही ध्यान दे दे कि हमें यह रोग ना हूँ तो उसका उपाय यह है कि हम फिटनस को बहुत जादा प्रेम करें अपने आप से प्रेम करें तो यह रोग कभी नहीं होगा तो सबसे पहला आप योगा उटते ही लम्भी सांस ले और लम्भी सांस छोड़े कुछ इस तरह से अपना फेसिज नहीं चेंज करना जगे सिंपल सांस ले debate कि सिंपल लम्भी सांस ले लम्भी सांस छोड़े इसको करीब 15 मिनट अगर रोज करें तो कभी किसी को फिर्दय रोग नहीं होगा अगर और सबसे इंपॉर्टेंट है कि कपाल भार्ती जो कि सभी कहते कपाल भार्टी से कई रोग मिटते हैं जितनी एलर्जी होती है बच्चों को होती है आजकल जनमते बच्चों को कभी किसी चीज़ से अलर्जी है तो जितनी अलर्जी है अगर हमारा immune system strong हो जाएगा तो वो रोग भी नहीं आएगा तो अपने immune system को strong रखे और कपाल भारती करें कुछ इस तरह अगर हम इस तरह से कपाल भारती करें सांस छोड़े तो उनके लिए बहुत फायदे मंद होगा एक और बात कहने चाहूंगे जो हिर्दय रोगी और जिनके कई इलाज चल रहे हैं वो अपनी संबल संबल के शुरुआत करनी चाहिए फिर आजते आज से जैसे आपकी speed बढ़ती चली जाते हैं और बहुत ही एहम हिस्सा होता है और कितने उतार चड़ाव आते हैं एक दम हम जोश में आ जाते हैं एक दम फॉस्ट्रेटिड हो जाते हैं निराश हो जाते हैं अवसाद स साथ से भर जाते हैं एकदम से यह सारी चीजे दिल इतना कुछ जेलता है तो दिल को फिट रखने के लिए योग जो है वो हमें बहुत सारे फाइदेता है लेकिन क्या इतना असर होता है हमारे फिट रखने के लिए खिरदे को बहुत जादा माइने रखता है हम जब योगा करते तो एक अलग सा relaxation होता है stress relief होता है जो कि सबसे जादा important है अपने आपको fit रखने के लिए तो yoga एक stress relief का काम करता है अगर हम कितनी ही दवाईया ले लेकिन दिमाग में stress है दिल में हम दुखी है भी तो वो कितना ही दवा खाले वो ठीक नहीं होगा तो yoga एक ऐसा है कि वो हमें stress feel relief रखता है और हमें tension से मुक्त रखता है जिस समय हम yoga करते हैं उस समय हम अपने ध्यान में रहते हैं और अपने ही बारे में उस समय सोचे अपने ही अपने आपको प्यार करें अपने शरीर से प्यार करें तो वो एक अपना समय होता है जब हम yoga करते और हम दुनिया के बारे में इधर उधर कुछ नहीं सोचते हैं, तो इसका 100% result है कि योगा से हम फिट नहीं है तो हो जाएंगे और योगा करते रहेंगे तो कभी बिमार नहीं पड़ेंगे. तो आगे देखते हैं कि योगा से क्या-क्या आसन है जिनसे हमें फायदा होता है. उपर आठ पे और दो मुलिया निच्छे और अपने कंट से भावरे की तरह गुंजार करेंगे. इस तरह पांच बार करते हैं इसको जब तक आपकी स्वासा जब आपका स्वास थुड़ा सा मध्यम पड़ जाए. इसके बाद दूसरा है ये हाँ देख रहे हैं इसकी तरजिनी और मध्यमा मोड़ देते हैं और ये अनामिका और या अमुठ्था यही से अपने नासिता पे रखें और अमुठ्था को ये चंद्र नाडी और एक सुले नाडी होता है और बाय हाँ को इस तरह योग जागना कि तरह ओन साध्रा की तरह करें और ये अमुठ्था इढर रखें वाय नासिता से स्वासा ले और दाहिने से स्वोड़े उससे जो वीपी हाई ब्लट पे सब्सक्राइब चुक्च लख तचा उसकी ये विमारी का निदान हो तो दाहिना नाम पे अमुठ्था रखें वाय नाचिका से स्वास ले इसको इस तरह से पांच बार करें जो आपके इसे अनुलोम विलॉम करतेंे और बाय हात की तरह सो मनेखेंगे कभी भी कई कई भी ताइब्य कर सकते हैं आप घर में करें या बाहर वह शुबा उतना ही अच्छा करणायम हमें करना चाहिए योगा में पहले यह है कि हमें जोर से सांस लेना है और सांस छोड़ना है यह वाला जो आसन अगिया हमें करी eleven तक करना है और एक कपाल भारती है जो जोर से सांस छोड़ना है और पेट अंदर रखना है सांस छोड़ते समय पेट अंदर होनी चाहिए एक यह योगा होना चीए प्रणायम होना चीए और एक अलोम विलोम जो बाइं नाग से सांस लेना है बाइं और नाएं से छोड़ना है होल्ड करें सांस को और फिर दीरे से सांस छोड़े दीरे से एक तरफ से सांस लेना है दूसरी और से सांस छोड़ना है तो यह अगर हम बच्पन से ही स्टार्ट कर दें बच्चे भी अगर इस योग को करें तो आगे जाके उन्हें बहुत फायदा होगा और बच्चे जो आज लेमन से अलर्जी तो वो सारे अलर्जी दूर हो जाएगी और काफी बचे स्वास्थ रहेंगे अच्छी चीजे खाएंगे और यह सब बिमारी उसे दूर रहेंगे यह आपने बहुत अच्छी बात कही थी बीच में कि हम रोग से को बचाने के लिए योग करते हैं पैसा ना अपने रोग को ए हम एक बात और पूक्ष ताज चाहूंगी कि डायट से भी दिल को जो है ना बचाया जा सकता है पुछ भी ऐसा होने तो उसके लिए हम क्याता है का बहुत बड़ा रोल है हम अ, आकर निलके दिल के रोगी है तो घी तेल से तो दूर ही रहें और हरी सबजियां को डाइट में लाएं, हरी सबजियां खाएं और एक ग्लास लौकी का जूज जरूर पिएं और एकुप्रेशर है चोटा सा कि लेफ्ट हैंड को लेफ्ट हैंड के लिटल फिंगर को ये जो है ये पोर्शन दबाएं और ये जो रेखा है और लेफ्ट हन्ड के नीचे का इसको दबायें अगर आपको पेन हो रहा ह कोई दिक्कत नीए मतलब अगर गलत भी कर रहें तो कोई प्रॉबलम नहीं होगा लेकिन अगर पेन होगा अगर आप सही चू अर गा इसको लेफ्ट हैंड के लिचंग ऊपर वाले हिस्पे को इधर, ओर इधर, सेम हिस्टा पैरों के भी, यही करे, और यह पांच दो या तीन मिनट करे और उसके बाद, लास्ट में आप, यह कोई भी अकूबरेशर होता है, तो बीच वाला लास्ट में दबाया जाता है. तो इसको करें तो बहुत बड़ा हेलपफुल रहेगा डायेट और एकुपरेशर प्लस योग जी हां हिर्दे को बचाने के लिए रोगों से जितनी दूर करने के लिए बहुत जरूरी है कि योग के साथ सत ऐसी कसरतें ऐसा जीवन शैली को जीना ऐसा खान पान रखना ऐसा रहन सेयन रखना जिससे कि हम अपने आपको स्वस्त रख सकते हैं मजबूत कर सकते हैं और अपन बहुत बहुत शुक्रिया आपने बहुत अच्छी जानकारी हम लोगों को दी है इसके लिए थैंक्यू सो मैच